तो तुम लोग यहाँ पे पता था यार ingame qualifier यहाँ पे ख़त्म हो चुका है उसका रिजल्ट यार काफ़ी जल्दी आने वाला है। तो तुम लोगों को नहीं पता रिजल्ट का डेट क्या होने वाला है, टाइम क्या होने वाला है, तुम लोग कहाँ से रिजल्ट चेक कर सकते हो। तो तुम लोगों ने यार डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेकआउट करना, वहाँ पे मैंने वीडियो का लिंक दिया हुआ है, तुम लोग कैसे कहाँ से प्रोसेस चेक कर सकते हो, ठीक है। तो ingame qualifier में तुम लोग को पता है इंडिया में काफ़ी ज़्यादा ई स्पोर्ट के प्लेयर है, बहुत सारे लोगों ने रजिस्टर किया जिनके यार काउंटिंग भी अभी तक पता नहीं चला कितने टीम ने रजिस्टर करके रखा था। तो यहाँ पे क्या होने वाला था, जो हम लोग का टॉप टेन मैच काउंट करके टोटल हम लोग का कितने टीम यहाँ पे क्वालिफाई होने वाले थे, दो हज़ार फोर्टी एट यानी two thousand forty eight team यहाँ पे क्वालिफाई होने वाले थे BGMI के राउंड वन यानी कि ऑनलाइन Qualifier के लिए। तभी ऑनलाइन Qualifier में तुम लोग को फेस कैम के साथ गेम प्ले करना होगा, वो कैसे करना होगा डिटेल में तुम लोग अच्छे से समझ लो वीडियो को। तो ऑनलाइन Qualifier के अंदर तुम लोग को यहाँ पे तीन राउंड देखने को मिलेगा, तो मैं तीनों राउंड को तुम लोग को अच्छे से explain करूँगा। फिर भी अगर कुछ मिस्टेक हो जाए, क्योंकि यार थोड़ा बहुत मिस्टेक सबसे होता है, तुम लोग कमेंट करके इंस्टा पे पूछ सकते हो। तो ऑनलाइन Qualifier यहाँ पे देख सकते हो तुम लोग। तो ऑनलाइन Qualifier थर्टी वन अगस्त से स्टार्ट होने वाला है एंड सितंबर सेवनटीन को ख़त्म होगा। तो ऑनलाइन Qualifier के अंदर टोटल तुम लोग को तीन राउंड देखने को मिलेगा, एक होगा राउंड वन होगा। तो पहले हम लोग राउंड वन को अच्छे से explain कर लेते हैं, उसके बाद round two and round three देखेंगे उसका क्या प्रोसेस होने वाला है। तो यहाँ पर राउंड वन के अंदर तुम लोग देख सकते हो टॉप जो यहाँ पे ingame qualifier से total two thousand forty eight team जहाँ पे क्वालिफाई होकर के आए थे। यहाँ पे उनका सीन क्या होगा, यहाँ पे ग्रुप वाइज उन लोगों को यहाँ पे डिवाइड कर दिया जाए। तो टू थाउजेंड फोर्टी एट टीम जिनका यहाँ पे टोटल यहाँ पे क्वालिफिकेशन हुआ था, उनको क्या करेगा, वन ट्वेंटी एट जो ग्रुप होता है टोटल, तो उनको वन ट्वेंटी एट ग्रुप में डिवाइड कर दिया जाएगा। तो हर एक ग्रुप के अंदर तुम लोग को सिक्सटीन टीम यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। टू थाउजेंड फोर्टी एट टीम जो आएंगे उसे वन ट्वेंटी एट यहाँ पे ग्रुप में डिवाइड किया जाएगा एंड सिंपल सा उन्हें वापस से यहाँ पे सिक्सटीन टीम के अंदर डिवाइड कर दिया जाएगा। तो डिवाइड का खेल है, ज़्यादा कंफ्यूज मत होना, तुम लोग को मेल के थ्रू सब चीज़ पता चलता रहेगा। तो यहाँ पे सिक्सटीन टीम जब यहाँ पे डिवाइड हो जाएंगे उनके बीच में अब मैचेस होगा, यानी कि सिक्सटीन टीम के बीच में मैच होने वाला होगा। तो मैच के अंदर तुम लोग को क्या करना होगा, यहाँ पे देखो अभी टॉप थ्री, ठीक है, टॉप थ्री जितने भी टीम आएंगे यहाँ पे वो आगे जाकर के क्वालिफाई होंगे। यहाँ पे साफ लिखा गया, तुम लोग देख सकते हो। ये टॉप थ्री टीम कैसे पता चलेगा हम लोग यहाँ पे क्वालिफाई हो, उनके बीच में क्या होगा, तुम लोग यहाँ पे पॉइंट्स एंड यहाँ पे फिनिश का यहाँ पे प्लेसमेंट देखने को मिलेगा। हर बार टूर्नामेंट में यही होता है, पॉइंट फिनिश को यहाँ पे कैलकुलेट करके लीडर बोर्ड में टॉप थ्री टीम को दिया जाता है। यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, यहाँ पे तुम लोग साफ देख सकते हो। जो यहाँ पे टीम होगा उनके पे पॉइंट्स एंड फिनिशेस का जो पॉइंट्स होगा वो यहाँ पे काउंट होता है। तो पॉइंट सिस्टम कैसे होने वाला देख सकते हो। अगर तुम लोग यार फर्स्ट रैंक करते हो एक मैच के अंदर तुम्हें फिफ्टीन पॉइंट्स मिलेगा, सेकंड रैंक करते हो ट्वेल्व पॉइंट, थर्ड रैंक करते हो टेन पॉइंट, फोर्थ आते हो तो एक पॉइंट, फिफ्थ रैंक करते हो तो सिक्स पॉइंट, तो ऐसा करके मिल जाएगा। पॉज करके पॉइंट सिस्टम देख सकते हो। एंड हर एक फिनिश पे तुम्हें यार एक पॉइंट एक्स्ट्रा मिलेगा। तो गेम में यार तुम लोग को रैंक जरूरी नहीं है, प्लस तुम्हें किल भी करना पड़ेगा, ठीक है। प्लेसमेंट पॉइंट तो तुम लोग को मिल जाएगा एंड तुम लोग को फिनिशेस पॉइंट भी यहाँ पे लेना पड़ेगा, तब जाके टोटल यहाँ पे पॉइंट्स कैलकुलेट करके जिस टॉप थ्री टीम के यहाँ पे पॉइंट्स सबसे हाई होगा वो लोग यहाँ पे क्वालिफाई करेंगे ग्रुप सिक्स से, ठीक है। तो यहाँ से एक एक ग्रुप से यार टॉप थ्री थ्री टीम निकाल के टोटल आगे जाकर के थर्टी सिक्स टीम आगे जाएंगे ट्वेंटी एट ग्रुप में जो फाइट होने वाला था।
उसके बाद में तुम लोगों का थर्टी एट सिंह टीम आगे जाएंगे और यहाँ पे देख सकते हो साफ मेंशन किया गया थर्टी सिक्स टीम यहाँ पे टॉप थ्री थ्री करके थर्टी सिक्स टीम आगे जाएंगे। तो ये राउंड वन का मैचेस था। थोड़ा भी यार कंफ्यूजन हो तो तुम लोग यार इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। अभी बात करते हैं राउंड टू के बारे में, ठीक है। तो राउंड टू में यार क्या प्रोसेस होने वाला है देखो, जो थर्टी सिक्स यहाँ पे टीम जो आएंगे ना, एंड यहाँ पे ग्राइंड टीम, ठीक है, ग्राइंड मतलब जो ऑफिशियली BGMI का मैचेस चल रहा है उसमें टोटल क्या होता है, सिक्सटी फोर टीम ने I mean qualify किया था। थर्टी टू टीम यहाँ पे क्या रहेंगे, राउंड थ्री में रहेंगे एंड यहाँ पे थर्टी टू टीम यहाँ पे राउंड टू में रहेंगे। तो इस चीज़ को यार तुम लोग अच्छे से समझो, BGMI जो अभी लाइव स्ट्रीम वगैरह चले, यानी कि जो ई स्पोर्ट के इन्वाइटेड टीम है, गॉडेल हो गया, स्काउट हो गया, उनका एक तो यहाँ पे लीडर बोर्ड यहाँ पे चल रहा था। तुम सभी को पता है टोटल सिक्सटी फोर टीम का लीडर बोर्ड था। तो लीडर बोर्ड में जो टॉप के थर्टी टू टीम रहेंगे वो लोग राउंड थ्री में पहले से यार बैठे रहेंगे क्योंकि क्वालिफाई हो चुके हैं। एंड जो बॉटम के थर्टी टू टीम रहेंगे, ठीक है, जो लीडर बोर्ड में थे ऑफिशियली, वो लोग क्या करेंगे राउंड टू में हमारे लिए बैठे रहेंगे। जो हम लोग 92 टीम यहाँ पे जाने वाले हैं यहाँ पे राउंड वन के बाद में राउंड टू के अंदर में, तो वो लोग क्या करेंगे, किसके साथ फाइट करेंगे राउंड टू पे यहाँ पे जो बॉटम की टीम थी या फिर ऑफिशियली इन्वाइटेड टीम, उनके साथ में अभी हमारा फाइट होगा। ये चीज़ तुम लोग को क्लियर हो गया। टू के अंदर में क्या होगा, इन्वाइटेड जितने भी बॉटम में टीम रहेंगे थर्टी टू टीम वो वहाँ पर रहेंगे। तो यहाँ पे तुम लोग क्लियर ही मेंशन है, अच्छे से जाकर के पढ़ के देख सकते हो। उसके बाद राउंड वन से जितने भी टीम आए थे, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो नाइन्टी सिक्स यहाँ पे थ्री सिक्सटी एट टीम यानी नाइन्टी सिक्स यहाँ पे ग्रुप से जो आएंगे वो थर्टी टू टीम के साथ में यहाँ पे ग्राइंड करके यहाँ पे फाइट करेंगे। उसके बाद में देख सकते हो टोटल यहाँ पे five twelve five hundred and twelve team यहाँ पे टोटल बन जाएगा, देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद में उसे यहाँ पे ग्रुप में डिवाइड कर दिया, यानी कि थर्टी टू ग्रुप में डिवाइड कर दिया जाएगा। हर टीम के अंदर तुम लोग को सिक्सटी टीम देखने को मिल जाएगा। वापस से सेम प्रोसेस होगा राउंड वन का, थर्टी टू ग्रुप यहाँ पे कर दिया जाएगा एंड बाई सिक्सटीन टीम यहाँ पे टोटल देखने को मिल जाएगा। दोनों ग्रुप में यहाँ पे देख सकते हो सेम रहने वाला है। अब इनके बीच में जो फाइट वगैरह होगा उसके बाद में यहाँ पे टॉप कितने टीम आगे मूव होंगे। राउंड वन में तुम लोगों को पता है टॉप थ्री करने से हम लोग मूव हो रहे थे, बट राउंड टू के अंदर क्या होगा, हम लोग का जो सिक्सटीन टीम के साथ में फाइट होगा टॉप सेवन करना पड़ेगा। सेम प्रोसेस होगा, तुम लोग को यार किल भी करना पड़ेगा एंड प्लेसमेंट पॉइंट यानी कि पॉइंट्स के हिसाब से पॉइंट्स के हिसाब से टॉप सेवन टीम जो आने वाले होंगे वो आगे क्वालिफाई करेंगे राउंड थ्री के लिए, ठीक है। तो पॉइंट्स का सारा का सारा खेल है यहाँ पे, कुछ भी तुम लोगों को यहाँ पे खाली यार चिकन डिनर करने से नहीं होगा, तुम लोगों को प्लेसमेंट पॉइंट भी लेना होगा, किल भी लेना होगा, इतना सभी को पता है। दोनों कैलकुलेट करके लीडर बोर्ड बनेगा एंड लीडर बोर्ड तुम लोग कहाँ पे चेक करोगे, तुम लोग का जो ऑफिशियल वेबसाइट है BGMI का, जहाँ पे स्टैंडिंग वगैरह दिखता है वहाँ शो होगा। फिर यहाँ पे राउंड थ्री के अंदर क्या होगा, टोटल यहाँ पे टीम बन जाएगा हमारा 224 टीम यहाँ पे राउंड टू से आया हुआ टीम एंड प्लस यहाँ पे थर्टी टू टीम जो पहले से इनवाइटेड यानी ग्रुप इनवाइटेड टीम रहने वाले जो ऑलरेडी क्वालिफाई हो चुके थे यहाँ पे स्टार्टिंग की टीम, जैसे मैंने लीडर बोर्ड पे बताया था, बॉटम की टीम रहेंगे थर्टी टू टीम यहाँ पे राउंड टू में एंड जो जो ऊपर के थर्टी टू टीम रहेंगे वो रहेंगे राउंड थ्री में। तो अभी टोटल टीम मिलाकर के यहाँ पे हम राउंड थ्री पे अभी फाइट करेंगे, जो हम लोग का गॉडल ई स्पोर्ट जो पहले से क्वालिफाई हो चुके हैं उनके बीच में टोटल यहाँ पे फाइट होगा, उन्हें भी यहाँ पे ग्रुप में डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। हर ग्रुप के अंदर यहाँ पे सिक्सटीन टीम वैसा ही सेम रहेगा, सिक्सटीन टीम रहने वाला रहेगा, यहाँ पे मेंशन दे सकते हो। यहाँ पे हर ग्रुप में सिक्सटीन सिक्सटीन टीम करके डिवाइड कर दिया जाएगा एंड यहाँ से तुम लोग का स्टार्ट होगा मेन चीज़ राउंड थ्री में।
यहाँ पे इस बार क्या होगा, टॉप फोर आगे जाएंगे। राउंड वन में तुम लोग का टॉप थ्री आगे जा रहा था, राउंड टू में तुम लोग का टॉप सेवन आगे जा रहा था। इस बार राउंड फोर के अंदर टॉप फोर तुम लोग को आगे जाएगा क्वार्टर फाइनल के लिए, ठीक है। तो क्वार्टर फाइनल के बारे में बात बाद में करेंगे। तो जो टॉप टॉप फोर फोर करके पे क्वालिफाई हो जाएंगे एंड जो बाकी टीम टॉप फोर पर नहीं आ पाएंगे उनका क्या होगा, जो क्वालिफाई नहीं होंगे उनके लिए यहाँ पे एक वापस से मैच होगा। यहाँ पे देख सकते हो जो सिक्सटी फाइव से लेकर एट्टी पोजीशन तक आएंगे उनके लिए यहाँ पे लूजर ब्रैकेट का मैच रखा जाएगा। तो यहाँ पे टोटल टॉप फोर की टीम यहाँ पे क्वालिफाई होंगे यहाँ पे एंड उसके बाद में लूजर टीम के लिए एक और मैच होगा, उसमें तुम लोग को देखने को मिल जाएगा quarter final and loser bracket. वहाँ से टोटल करने के बाद में सारे टीम जाएंगे सेमीफाइनल में, फिर सेमीफाइनल से जाएंगे ग्रैंड फाइनल पे। तो राउंड वन टू थ्री मैंने अच्छे से explain कर दिया, कुछ भी कन्फ्यूजन तुम लोग पूछ सकते हो। ingame qualifier में पता था क्या होता है, राउंड टू एक्सप्लेनेशन कर दिया तुम लोगों को। तो यहाँ पे देखो राउंड का मतलब हो गया ऑनलाइन Qualifier, ये माइंड में रखना भाई, ऑनलाइन Qualifier है। एंड यहाँ पे क्वार्टर फाइनल एंड भाई लूजर ब्रैकेट, ये अभी स्टार्ट हुआ नहीं, जब होगा इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर रखना। उसके बाद होगा सेमीफाइनल जैसा बताया, उसके बाद होगा ग्रैंड फाइनल यहाँ पे। तो कुछ भी अगर कन्फ्यूजन हो भाई ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके तुम लोग देख सकते हो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो ये प्रोसेस होगा। अभी हम लोग बात करें ऑनलाइन Qualifier के बारे में, इसमें तुम लोग को फेस कैम करना पड़ेगा, ठीक है, ये पूरा को पूरा श्योर है। वो कैसे करना होगा वो देखो तुम लोग। तो बंदे लोग यहाँ पे क्या सोचे भाई, यहाँ पे राउंड वन हो रहा है, राउंड टू हो रहा है, बट ऐसा राउंड वन राउंड टू नहीं है, यहाँ पे साफ लिखा गया ऑनलाइन Qualifier, ठीक है। तो यहाँ पे तुम लोगों को फेस कैम करना पड़ेगा। जैसे हम लोग लॉकडाउन के अंदर फेस कैम करके पे स्टडी करते थे, वैसे फेस कैम करके तुम लोगों को पे गेम खेलना पड़ेगा। ये साफ मैटर है, कहीं पर लिखा नहीं है, बट हर बार यही होता है, चाहे वो पबजी मोबाइल हो चाहे BGMI हो। ऑनलाइन Qualifier के अंदर तुम लोग जब यहाँ पे खेलोगे, जब ऑफिशियली लाइव स्ट्रीम होगा वहाँ पे तुम्हारा फेस दिखाया जाएगा, प्लस तुम्हारा गेम प्ले भी दिखाया जाएगा। तो उसके लिए तुम लोग को क्या करेगा, ग्रुप वाइज जो तुम लोग को बांटा जाएगा, यहाँ पे थर्टी टू टीम करके यार वन ट्वेंटी एट टीम करके, तुम सभी को यहाँ पे एक ग्रुप प्रोवाइड कर दिया जाएगा फेस कैम लाइव स्ट्रीम की तरफ से, मेल के थ्रू पता चल जाएगा। उस चीज़ को जा करके तुम लोग को ज्वाइन करना होगा एंड वहाँ से तुम्हारा फेस स्ट्रीमिंग स्टार्ट करना होगा। एक डेडिकेटेड फ़ोन तुम लोग ज़रूर रखना, फ़ोन से तुम लोग को ग्रुप ज्वाइन करके फेस कैम सामने रखना है, प्लस तुम लोग को गेम वगैरह यहाँ पे खेलना है, पूरा टीम को यहाँ पे खेलना है, ठीक है, फेस कैम के साथ में। एंड ग्रुप वाइज ही तुम लोग को यहाँ पे दिखाया जाएगा। तो फेस कैम तुम लोग को पता है भाई, यूट्यूब में कहीं पर भी लिखा हुआ कुछ नहीं है, बट फेस कैम करना पड़ेगा। तुम लोग को जब मेल आके पता चलेगा ना, तब तुम लोग बोलोगे हाँ भाई तूने सही बोला था। अभी तुम लोग को डाउट वगैरह होगा इस चीज़ पे फेस कैम को लेके, बट ये करना पड़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं तुम लोग को, तुम जब मेल आएगा ना, मेल आने के बाद में तुम लोग को साथ में कॉल भी आएगा, ठीक है। जो ब्रॉडकास्टर वगैरह रहते हैं वो लोग तुम्हें कॉल करके यार तुम्हारा एड्रेस पूछेंगे, कुछ डॉक्यूमेंट्स लेंगे, कुछ नंबर लेके तुम्हें वेरीफाई करेंगे, ऊपर से तुम्हें प्रोसेस बता देंगे भाई रूम आईडी कहाँ से मिलेगा, फेस कैम कहाँ से करना पड़ेगा। रूम आईडी तुम लोग को मेल के थ्रू मिल जाएगा एंड फेस कैम के लिए तुम लोग को एक ग्रुप प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वहाँ से सब चीज़ देख लेना एंड कॉल करके तुम्हें यार इन्फॉर्मेशन ऑफिशियली वो लोग बताएंगे, कहीं और से पता नहीं चलेगा। तो ये था भाई पूरा प्रोसेस राउंड वन राउंड टू के लिए। अब एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, चैनल पे नहीं हो तो भाई हमारा टेन के सब्सक्राइबर होने वाला है, होने से सपोर्ट ज़रूर करना, थोड़ा सा और बचा हुआ है, क्योंकि ये वीडियो बनाने में लगभग मेरे को दो तीन घंटा लग गया भाई। एडिट करो, वॉइस ओवर यार वापस से बैठा हो तो एक सपोर्ट तो बनता है ना भाई। एंड तुम लोगों का अगर मेल आ जाता है तो भाई कमेंट करके ज़रूर बताना हमारा मेल आ गया। जिन लोगों का मेल नहीं आया तो वो लोग क्या करें, तुम लोग जाकर के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो वीडियो तुम लोग अच्छे से चेकआउट कर लो। एंड तुम सभी लोग अपना किल का एवरेज बताना, टोटल किल का एवरेज कितना था, टॉप टेन फिफ्टीन मैच में से कितना तुम लोगों ने चिकन डिनर निकाला वो एक बार मैंशन जरूर करना, उससे तुम लोग को एडवांटेज पता चलेगा तुम्हारे टीम क्वालिफाई के चांसेस कितना रहेगा कितना रहे, नहीं रहेगा। तो होने से यार चैनल को सब्सक्राइब करो एंड जितने भी BGIS के टीममेट है उन्हें यार ये वीडियो होने से जितना हो सके शेयर करो।